नमस्कार दोस्तों स्वागत एक बार फिर से आज दिन बर की फटापट खबरों में आपको बता दें कि आज भारत में कोरोना वायरस मरीजों की संख्या बढ़कर 17656 हो गई उधर कोरोना महामारी खत्म होने तक बिना मास्क नहीं मिलेगा अब पेट्रोल और डिजल पूरे देश में लाग हुआ नो मास्क नो फ्यूल वहीं लोगडाउन 2 में रियायत मिलते ही दिखी लोगों की लापरवाही सडकों पर गाडियों की भारी भीड वहीं लोगडाउन पर सुप्रिम कोर्ट में तरह तरह की आचिकाएं दायर किसी ने कहा कि राज्यों में सेना की जाए तेनात तो किसी ने कहा कि फ्री करो इंट की वाइँ के साथ बसरे निवेदन है खिर प्वीडियो को लाइक कर दे कर दें चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी वटन जरुन दवादें दरसल दोस्तों आपको बता दें कि आज भारत में कोरूनावारस मरीजों की संक्या बढ़ कर 17656 हो गई जिसमें से 2841 लोगों ने कोरोना वाइरस से जंग जीत ली है आपको बता दें कि 2841 लोग ठीक हो गए जिसमें से 569 लोगों ने अपनी जान गवा दी वह अगली बड़ी खबर लोगडाउन 2 में रियायत मिलते ही दिखी लोगों की लापरवाही सडकों पर गाड़ियों की भारी भीड़ दरसल दोस्तों आपको बता दें कि लोगडाउन के बीच सौंबार को कुछ रियायतें दी गई आपको बता दें कि लेकिन इसकी आड में काफी संख्या में सड़क पर दो पहिया और तीन पहिया वाहन चलने लगे सुवे खरीदारी को लेकर पुलिस ने थोड़ी नर्मी बढ़ती लेकिन दस बजे के बाद वाहनों की भीड सड़क पर अचानक से बढ़ने लगी तो पुलिस ने सड़क पर घूम रहे लोगों को बहुत खदेडा उसके बाद चौक चौराहों पर वाहनों की चेकिंग भी सुरू कर दी पैदल चल रहे महलावे पुरसों की जम कर खबर ली गई योगों को कहीं मुरगा बनाया गया तो कहीं उठक बैठक कराई गई वह अगली बड़ी खबर लोगडाउन पर सुप्रिम कोर्ट में तरह तरह की याचिकाएं हुई दाखिल किसी ने कहा कि सभी राज्यों में सेना की जाए तैनात तो किसी ने कहा कि फ्री करो इंटरनेट दरसल दोस्तों आपको बता दें कि लोगडाउन के दोरान सुप्रिम कोर्ट में तरह तरह की याचिकाएं दाखिल हुई हैं एक याचिका में कहा गया कि लोग लोगडाउन को गंबिरता से नहीं ले रहे एसलिए मामलाब सेना के हवाले कर देना जरूरी है एक और याचिका में कहा गया कि घर पर बैठे लोग परिशान हो गए लोगों को सभी टीवी चैनल और इंटरनेट सेबाब मुफ्त में मिलनी चाहिए लोगडान का पालन कडाई से करवाने के लिए सभी राज्यों में सेना को बुलाने की मांग की गई है आपको बता दें के एक और याचिका में गाउन लोटने की उम्मीद में जमा हुए मजदूरों की जाच की मांग की गई इस याचिका में कहा गया कि जिस तरह से मॉंबाई शूरत समित कई सेहरों में हजारों की संख्या में दूसरे राज्यों में फसे मजदूर अपने गाउन लोटने की उम्मीद में जमा हुए यह संदिक्द लगता है इन सभी मामलों की जाच की जाए उधार अन्य याचिका में कहा गया कि फॉन कॉलिया इंटरनेट फ्री करने की मांग की आपको बता दें कि इस याचिका में कहा गया कि लोग कोरोना जैसी गंवीर विमारी से घबराय हुए हैं अगर लोगों को unlimited कॉलिंग और इंटरनेट की स सेवाएं इस याचिका में मांग की गई है कि सुप्रिम कोट डिटी एच कंपनियों से यह कहे कि वह अपनी सेवाएं बिल्कुल फ्री में दे आपको बता दें कि उधर एक और याचिका में मकान मालिकों पर कारवाई करने की मांग की गई है लोकडाउन को लेकर और और भी कर कोरोना का टेस्ट करवाया जाए एक और याचिका कहती है कि उन मकान मालिकों पर कारवाई हो जो किराएदारों को किराया देने के लिए परिशान कर रहे हैं याचिका में केंद्र सरकार के एक आदिस का हवारा दिया गया है जिसमें यह का गया है कि लोगडाउन की हुआ नो मास्क नो फ्यूल दरसल दोस्तों आपको बता दें कि लोगडाउन के दोरान कई छेत्रों में थोड़ी धील दी गई है ऐसे में सडकों पर वाहनों की आवाजाही भी बड़ी है वहीं देश में कोरोना वायरस से संक्मित मरीजों की संख्या आप 17,656 हो गई है आप को बता दें कि COVID-19 के लगातार बढ़ते संक्मण को देखते हुए पैट्रोल पंप पर आपको बिना मास्क के पैट्रोल नहीं मिलेगा वहीं पैट्रोलियम डीलर्स एसोसियेशन के अध्यच अजया बंसन ने कहा कि यह फैसला पैट्रोल पंप पर काम करने वाले स्टाफ की शुरक्षा को देखते हुए नो मास्क नो फ्यूल की स्टेट्रिजी अपना ही जा रही है यानि पैट्रोल या डीजल भरवाने जा रहे हैं आपको लिए मास्क पहनना अनिवार होगा वैसे भी कई जगों से बाहर निकलने पर लोगों के लिए मुह को मास्क या फिर किसी क अपड़े से ढखना अनिवार है बता दें कि All India Petroleum Dealers Association ने एकमत से फैसला लिया है कि अगर कोई भी गरहक बिना मास्क लगाए पैट्रोल पंप पर इनन के लिए तो उन्हें इनन नहीं दिया जाएगा वह अगली बड़ी ख़बर e-commerce कंपनियों के लिए नए नियम हुए ल उनमें e-commerce सौपिंग का छेतर भी सामिल है नए नियम के मुताबिक e-commerce कंपनियों दोरा अपने मंच के जरीए गेर ज़रूरी बस्तूओं के बेचने पर फिलाल रोक लगा दी गई है आपको बता दें कि नए नियम के मुताबिक आप खाने पीने की कई चीज़ें ऑनलाइन मंगवा सकते हैं जैसे health drinks, cooking, breaking, breakfast का सामान, dry fruits, sweets और snacks, healthy foods सामिल है आपको बता दें कि इस वक्त सबसे मैतपूर है अच्छी सेहत इसलिए सरकार के नियमों के मुताबिक आप medical से जुड़ा सामान जैसे mask, sanitizer, hand wash, blood pressure, monitor, nebulizer और thermometer जैसी चीज़ें मंगवा सकते हैं इसके अलाबा personal hygiene की कई चीज़ें जैसे oral care, personal hygiene, skin और hair care, saving का सामान मंगवा सकते हैं इसके अलाबा आप diapers, feeding और nursing, health का सामान भी मंगवा सकते हैं आप पालतू जानवरों से सम्मंदित चीज़ें और साफ सभाई की चीज़ें भी मंगवा सकते हैं आपको बता दें कि आप घर की सबसे जरू पैंसन खाते में और PM किसान खाते में डाले जाएं साड़े साथ हजार रुपाई दरसल दोस्तों आपको बता दें कि कोरोना वारेस लोगडाउन में गरीब और जरूरतमंद लोगों के खातों में मोधी सरकार की ओर से जो राशी ट्रांसफर की गई है वो नाकाफी बताते हुए कॉंग्रेस पार्टी ने हर खाते में साड़े साथ हजार रुपई डालने की मांग की है आपको बता दें के पार्टी ने कहा कि हर जंदन खाते में बिद्वाओं के पैंसन खाते में बिकलांगों के पैंसन खाते में और बुज़र्गों के पैंसन खाते समित किसान के अकाउंट में भी साड़े साथ अजार रुपे डालने की किरपा करें आपको बता दें के पूर्व प्रधान मंत्री मनमोहन सिंग के नित्रत्त में गटित सलाकार समू की पहली बैठक के बाद कॉंग्रेस नेता जैराम रमेश ने मोधी सरकार के सामने ये मांग रखी है आपक क्राशिया को लेकर कॉंग्रेस पार्टी ने विर्ष्तरत प्लान तैयार किया है एसे एक दो दिन में मोधी सरकार को स्वपा जाएगा उन्होंने कहा कि सरकार ने अब तक जो गदम उठाए हैं वो अपर्याप्ते हैं और हम सरकार को अपनी तरफ से चुझाब देंगे उन् कामों के लिए मिलेंगे मजदूर दूसरे राज्जा में फसे मजदूरों को सर्थों के साथ मिलेगी राज्जा में आने जाने की अनुमती। दरसल दोस्तों आपको बता दें केंदर सरकार ने कुरोणा वाइरस के संकमर से सुरक्षित इलाकों में 20 अप्रेल से चुनिंदा आर्थिक गतविदियों को आन सेक्तौर पर शुरू करने को लेकर राईवार को दिसानरदे सजारी कर दिये, इसके अनुसार प्रवासी लोगडाउन की अवधी के दोरान राज्य के भीतर एक जगह से दूसरी जगह आ जा सकते हैं, हाला कि एक राज्य से दूसरे राज्य में आने जाने की अनुमती नहीं होगी, गरह सचे बज़े भला ने आदे सजारी करते हुए इसपष्ट कर दिया कि बंद यानी लोगडा आने के लिए लगातार कोशिसें कर रहे हैं, आपको बता दें कि आदेस की अनुसार, चुकि संकमण छेत्र के बाहर वाले छेत्रों में 20 अप्रेल से संसोधित दिसानिर्देसों के तहत अत्रिक्त गतविदियां सुरू करने की अनुमती दी गई है, ऐसे में ये कामगार, ये सभी मजदूर, ओध्योगिक, विनिर्माड, निर्माड, किर्सी और मंडरेगा के तहत काम कर सकते हैं, आपको बता दें कि ये लोग जिस राज्य में फसे हैं, उसी राज्य में ये सरकार की तरफ से काम कर सकते हैं, लेकिन ये अपने राज्य में वापस नहीं जा सकते, वह अगली बड़ी खबर यदि आप भी लेना चाहते हैं, इलेक्टिशियन, प्लंबर और कार्पेंटर की सेवाएं, तो पहले जानने ये नियम, दरसल दोस्तों आपको बता दें कि देजबर में लोगडाउन के बीच 20 अप्रेल से कुछ छूट दी गई है, हालांकि छूट उन्ही जिलों या उन्ही इलाकों को मिलेंगी, जो रेड जोन और और औरेंज जोन से बाहर हैं, इसका मतलब ये है कि राज्ज के उन जिलों को लोगडाउन की सर्तों में छूट दी गई है, जहां कोरोना वाइरस के मामले 10 से भी कम हैं, दिल्ली NCR के लोगों को पलंबर और कारपेंटर काम पर जा सकते हैं, साथ ही इसकी सेवाएं लेने वाले ग्रहकों को भी कुछ नियमों का पालन जरूरी होगा, आपको बता दें कि अगर आप एलेक्टिशन, पलंबर और कारपेंटर में से किसी की भी सेवा लेना चाते हैं, तो इसके लिए सबसे पहले ये जान लेना जरूरी होगा कि आपका और उसका घर ग्रीन जान में होना जरूरी है, तभी आप उसे अपने घर में काम करने के लिए बुला सकते हैं, अगर आपको कारपेंटर की सेवा लेनी है और आपका और उसका घर ग्रीन जान में आता है, तभी उसे फोन करें, इसके लिए उसे पहले पास बनवाना होगा उसे ये बताना होगा कि उसका घर ग्रीन जॉन में आता है पलंबर, कारपेंटर, इलेक्टिशियन और अन्य मेकेनिकों को अपनी सेवा देने के लिए नगरपाल का ग्राम पंचायत, पुलिस और जिरा कार्याले में पहचान पत्र लेकर और पहचान पत्र देकर पास बनवाना होगा, आपको बता दें कि बढ़ती गर्मी को देखते हुए हर्याना सरकार ने भी जिले में एसी, कूलर और पंखा रिपेरिंग की कुछ दुकानों को खोलने की पर्मिशन दे दी है, आपको बता दें कि ये दुकाने सुबह 7 बजे से 10 बजे तक और साम 4 बजे से 7 बजे तक खुली रहेंगी, वह अगली बड़ी ख़बर सरकार ने लोगडाउन में दी छूट लेकिन इन सेवाओं को कर दिया बिलकुल बंद, दरसल दोस्तों आपको बता दें कि लगबग एक महीने बाद सरकार ने लोगडाउन में क जहां पर लोग एक दूसरे से मिल सकते हैं, कुल मिलाकर सरकार एक जगह पर भीड इखटा नहीं होने देना चाती, यही कारण है कि सरकार ने उन सभी छेत्रों को बंद रखने का फैसला लिया है, जहां पर लोग भीड लगा सकते हैं, आपको बता दें कि इसमें और रेस्टोरेंट जैसे कारुबार को भी खोलने की अर्मती नहीं दी, इसके अलावा सड़क यातायात को भी मंजूरी नहीं है, सिर्फ माल गाडियों को ही सामान लाने और ले जाने के लिए ससर्त मंजूरी दी गई है, सौमबार से किसान मजदूरों को खेती के लिए के साथ गिरेंगे ओले, दरसल दोसों आपको बता दें कि देश में एक और कोरोना वायरस रुकने का नाम नहीं ले रहा, वहीं दूसरी और मौसम भी हर दिन अपना मिजाज बदल रहा है, पिछले दो-तिन दिनों से मौसम में काफी बदलाव आया, कई सेहरों में भारी बा सिक्के माराचल प्रदेश नागालेंड में अलग-लग इस्थान पर बारिस होनी की संबावना है, इसके अलावा तेलंगाना, ओडिसा, बिहार, जारकंड में 50-60 किलोमेटर प्रते घंटे की रफ्तार से आंधी की आने की संबावना है, आपको बता दें कि उधर इसके अला बड़ी खबर है, यदि आप भी चाहते हैं कि कोरोना जैसी महामारी भारत से जल्द खत्म हो जाए, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वेल आइकन जरू दवा दें, जल्दी मिलते हैं बड़ी अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिन, जय अरत